तो आदाब नोश्कार को डेनिंग सचाकाल एक बार फिर आप तमाम लोका स्वागत है क्रेम तक की कहानी की इस एपिसोड में उम्मीद है परी फैमिली अच्छी होगी अपना ख्याल रख रही होगी कल यूपी की एक कोट बलके ग्रेटर नोईडा की कोट ने पाकिस्तान सरहत पार करके बिना वीजा के आई सीमा और अपने जो चार बच्छों को लेकर आई थी सीमा और सचिन इन दोनों को जमानत दे दी मुझे अपनी क्राइम रिपोर्टिंग के करियर में बहुत कम ऐसा याद है कि किसी महिला पर जासूस होने का शक हो या जो बिना वीजा के खास्तार पर पाकिस्तान से भारत में आया या आई हो उसे एतनी जल्दी बेल मिलती है जमानत मिलती लेकिन ऐसा हुआ तो जैसा मैं शुरू से कह रहा था खुद नोईड़ा पुलिस की शुरुआती जांच के बाद या साफ हो गया था कि मामला जासूसी का नहीं है बलकि मामला इश्ग का है तो सीमा और सचिन को जेल में रहना पड़ा दो तीन रात लेकिन अब उसके बाद जमानत मिल ली और आज सुबह सीमा काईदे से कहें तो अपने ससुराल ग्रेटर नोईड़ा के रभू पुरा इलाके में पहुँच गई पूरे इलाके में पूरी भीड़े लोगों का आना जाना लगा हुआ है क्योंकि हरे एक को ये खबर मालूम है तो आज दोपहर बाद मैं भी ग्रेटर नोईड़ा के इस रभू पुरा गाउं पहुचा अपने कैमरामेन विनोश शिकारपूरी को लेकर भूपेंदर जो हमारे लोईड़ा के रिपोर्टर है उनको वो भी साथ है और हम लोग वहां पहुचे लिए और वहां सीमा और सचिन से पहली बार मुलाकात की दोनों से बाते हुई कैमरे पर भी और बिना कैमरे के भी और बात्चीत के बाद मुझे लगा कि दोनों बहुत खुश है सीमा को जमानत मिली बाहर आई है उसने एक बात कही मैंने उसे पूछा कि कम से कम वीजा के बिना आई हो यानि लेगल तरीके से तुम इंडिया में दाखिल हुई हो तो केस तो बनता है और ये जुर्म है उसने गा जो भी हो मैं अब पाकिस्तान जाना नहीं चाहती हूँ मैं यहीं अब रहना चाहती हूँ मरना भी हो तो यहीं मरूंगी और मैं सचिन के अलावा और किसी के साथ नहीं रहूँगी इतफाग से सीमा के पती ने सौधी अरप से एक वीडियो रिलिज किया और इस वीडियो में अपील के आ कि मेरी बेगम यानी सीमा को वापस पाकिस्तान भेज़ दो हमारे पास उसने प्राइमिस्टर नरिंदर मोदी से भी अपील की है तो अपने इंटर्वी जो आप देखेंगे इस अभी आगी सीमा और सचिन से जो मैंने पूरी बातचीत की है तो मैंने इस के बारे में पूछा कि आपके पुराने शोहर ने एक वीडियो जारी किया और आपको कह रहे कि वो भारे सरकार पाकिस्तान भेज़ दे तो आपका क्या कहना है और क्या आपने सुना तो सीमा का कहना था मैंने वो वीडियो सुना और देखा और जूट बोल रहा है उस शक्स ने मुझे कपका छोड़ दिया चार साल से हमालग है वो सौधी में है उनिस से और वो मुझे बहुत मारता पीड़ता था मेरे उपर मिर्चियां फेकता था उसने यूपी के चीफ मिरिस्टर योगी आदित तनात से भी अपील की सीमा ने कि गुजारिश करूंगी उनसे कि वो मुझे यही मेरे पती के साथ रहने दे उसने ये भी बताया कि उसके चारो बच्चा सचिन को पापा कहते है कैसे पाकिस्तान से शार्जा और शार्जा से फिर नेपाल और नेपाल से हिंदुस्तान का पूरा सफर तैकिया सीमा ने उस कहानी को भी बयान किया इश्क कैसे हुआ? कब शुरुआत हुई? ये भी बताया जब दोनों मार्च में इसी साल पहली बार नेपाल में मिले काटमांडू एरपोर्ट के बाहर जब सीमा शार्जा से पहुँची और यहां से सचिन बाई रोड तो उस पहली मुलाकात की रियल में आमने सामने के कि अब तक वर्चुल दुनिया में दोनों मिल रहे थे तो उस वक्त के उन दोनों के जजबात क्या थे? उसके बारे में बताया उसने ये भी बताया कि मार्च में जब वो दोनों पहली बार मिले थे तब कैसे? उन्होंने वहाँ शादी की थी एक मंदिर में ये भी बताया सीमा ने कि जब बिछड़ने का वक्त आया मार्च में एक हफता साथ रहने के बाद तो जब दो दिन बार दोनों को अलग होना था वो दो दिन तक दोनों सरफ रोते रहते थे ये भी बताया सचिन ने भी बताया कि उसके पूरे परिवाद ने उसे अपना लिया है और अब भी उसकी जिन्दगी है घरवालों से भी जो मैंने बात की अलग से, वो लोग भी बहुत खुश, पडोसियों से कुछ बात की, कि आपके अप महले में एक पाकिस्तानी बहु आई है, तो वो लोग भी खुश, तो खिल में लाके सभी खुश हैं, लेकिन मुझे लगा कि बहुत सार ऐसे सवाल हैं जो सीमा और सचिन से पूछना जरूरी सीमा को हिंदी बहुत अच्छी आती है, उसने बताया कि उसको सचिन ने सिखाया, उसने हिंदी फिल्में बहुत देखी है, उसने बजरंगी भायजान भी देखी और मैंने एक सवाल भी पूछा कि बजरंगी भायजान में सलमान खान तार के नीचे से पाकिस्तान आने जान future क्या है अगर भेज दिया तो क्या होगा नहीं भेजा तो आगे जिन्दगी कैसे चलेगी यह सारी बातें आज सीमा और सचिन से डारेक्ट पूछी ताकि हमारी क्राइन तक family तक सीधे डारेक्ट वो बात उन तक पहुँचे तो यह पूरा इंटर्वी सीमा और सचिन के साथ जो मैंने किया जो उनसे बाचीत की आप सुनिए और इसके बाद अपनी राए जरूर दीजेगा तो यह इंटर्वी सुनिए इस वक्त हमारे साथ वो दो लोग हैं जिनकी चर्चा पिछले कई की दिनों से पूरे देश में हो रही है एक है सचिन और दूसरी है सीमा सीमा को सरहत भी कहते हैं सरहत दो मुलकों के बीच होती है हाला कि कहते हैं कि प्यार करने वाले कभी सरहत को नहीं मानते आज इन दोनों से बात करेंगे और ये जानना चाहेंगे कि आखित सीमा सरहत पार कर हिंदुस्तान क्यों चली आई क्या सचमुच ये सब कुछ प्यार में हुआ क्या सचमुच प्यार अंधा होता है या सचमुच आज के जमाने में इस तरह का भी प्यार देखा जा सकता है तो शुरुवात आप से सीमा कराची में रहती हैं आप, पाकिस्तान से, हिंदुस्तान दूर है वहां से और आप पाकिस्तान से अकेली चार बच्चों को लेकर हिंदुस्तान चली आई पाकिस्तान और हिंदुसान के रिष्टों के बारे में आप जानती हैं वैसे ही ठीक ठाक नहीं है तनाव बना हुआ है और ऐसे में एक सीमा नाम की 28 साल की एक लड़की या औरत कहूं अपने चार बच्चों को लेकर एक अंजान देश में यूँ ही चले आती है बिना वीजा वीजा के तो इधना बड़ा जोखिम आपने लिया ले न पड़ा सर। अब दो ई रास्ते थे यह वहां रहें के रोणा इंहीं था यहां ट्राइ करना था अगर मैं पकड़ी जाती न तो मुझे यह दूख न और क्योंकि न करी वहना सारे जिंदे की पश्तातीयाली तो मैं कोश़ यह कोशिश करती और काम्याब हो लिए मैं पहले इंडियान वीजिया से आना चाहरी थी पर मझे एंडियान वीज भीजा नहीं मिला तो मझे डिल जो रहा है तो मझे ए रास्ता अपना अपड़ फैल झो तौझे ए एन भी याई यह आई ए यह तो ड़ बॉर्डर के रास्क करा है, तुमे खांग। में पार तो मुझे नियोंने का कि चली जाओ, शायद मैं खुदगरसी हो गई थी, पर ये ना हुए. मैं ये जाना चाहता हूँ सचीन आपसे, आपको इनसे प्यार कैसे है? सर्फ पब जी से हुआ था, आप पब जी खेलते थे? सचीन ना चाहता हूँ है है मैं तो खेलते खेलते हैं है? आपक जी में बात करते हैं जैसे भून पर वोती है बात रहिए ऐसे बात भी बाद फिर उускे बाद जैसे लुघ सोरा था धर उसके बाद यह दोड़ करी नोब बजे करी अंट्लाइन अए थी पर गिया है नचुज है तो कम आता था था मै थोड़ा ठीक खेले लेता था, जादा भी ठीक नहीं हाँ खेल लेता था, तो क्या गहते हैं , अमने ऐ시 ही खेलके 15 श Segundoabi » खेलकेर, हमने फिर नंबर legal deaf करा क्या है, अनौ नर्यम्वर बताया था, तो लंबर एक्षेंज करा, मैं यह सोचता था कि वहां की लड़की सब जानकारी नहीं थी ना, तो वहां की लड़की सब ऐसी होती हैं, यानि कि एक हिंदू, हिंदूस्तान और पाकिस्तान की बात थी ना, तो मैं यह सोचता था, सब लड़की वहां की ऐसी होती ह तो इस तरीका की इसमें कुछ बात ऐसी नहीं थी तो सर ऐसे ही धीरे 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 ये कहते थी मैं इंडिया वाली से बात कर रही हूं तो ऐसे ही धीरे धीरे बात सप्पे होते होते हमारा प्यार धीमे नहीं में बाता हुआ चला गया 2021 में सोचा कि हम तेरे विगर नहीं रह पाएंगे तू मेरे विगर नहीं रह पाएगी तो 2021 में हमें जानकारी तो थी नहीं कि पासपोर्ट वीजा वीजा कहां से बनती हैं कैसे बनती हैं कहां पर बनती हैं तो यूटूब पर सब सर्च मारा कि यूटूब के बाट सब उस पर कि पासपूर कैसे बनता है, वीजा कैसे बनता है, टिकेट कैसे लगती है, कहां पर लगती है, कौन सी जिगे पर लगती है, तो हमें एक देड़ साल कम से कम वहाँ पर जानकारी करते करते ऐसी ही लग गई उससे पहले मैं यह जानना चाहता हूँ कि आप को पहली बार का एसास हुआ कि आप सच में प्यार हो गया और हम साथ ही रहेंगे था हो हिंदुस्तान या पाकिस्तान 21st में यह और को लगता थे कैंदë old team को देखते लिखता तो नहीं था जब मिलेैं जब उच्ऱ के वह गशचिट कहलें पराम को था को वहां मैं यह से आ गई मैं हम आ गया हम दोनों साथ हैं ऐसे इस तरीका की फीलिंग आ रहे थी तो नेपाल में इसने सब चीज उक्के करा ल पपजी गेम से दोस्ती हुई, बातचीत हुई, आपकी शादी हो चुकी थी और चार बच्चे हैं, शादी कैसे हुई थी, आपका क्योंकि ये कहा जा रहा कि वो लव मेरज थी, थाले कोड मेरज थी, लव मेरज बिलकुल ना थी, ऐसा था कि मेरकास कोई गजन था, मतलब खल लाइक था, पसंद करती है, उनका समय मेर्हे, वो मुझे रिश्टा मागा, सबस्क्रे प्संद करते हुए, तो पसंद का पता होका, गर पाकस्ता हो से हो, भ Some G gaze, पको पता होग sweeping मामा राजीना थे मेर मामू जो है नहीं कोई भी राजीना था है अब तक इनके कारण मेरे मामू बात अब तक मैं तक मिसे तो आपकी शादी मर्दी के खारफ होई अगर उसे को परसनली पूछे को लोग कर दो पाद पाद पंद्रा में हुआ था दोसी लड़की हुई इसके प्रवाद तीसरी और मुन्नी जब मेरी पेट में थी ये चले गए था तब भी मेरे इसे तलाग लेना चाहरी थी पापा घर एक महीना रही फिर मेरी बड़ी बहन ने नहीं लेने दी लड़ाई करी मुझसे और मुझे पापा घर से जाने को का तो मैं चली एक गुस्से में तो आप दोनों फिर अलग कप से थे आप अलग अलग कप रह रह रहे थे जब मेरे इन से बाद चीज ज़्यादा होने लगी ना तब भी वो मझे शक की नजर से देखते थे तब वो पाकिस्तान में थे ना वो आए नहीं वापिस कभी भी नहीं आये किस साल गहते हो उनने स तो उनने से बाद तब तक नहीं आये तो मतला जब वो नहीं थे उसके बाद पेदेदा सचिन साब की दोस्ती होगी तो जब पहली बार आप दोनों कब मिले थे उसका पहली बार नेपाल में साथ 10 मार्स ज dando federette अइसं कशलिये आप कैसे पुछी में टिकेट कर वाही जैसे टिकेट होती है वाहन से टिकेट करवाई इसपाध अबासी एजसी अगराच अजि कराएं टिकेट कर वाहां पर ऊपर कराची शेयर में आपीज लिए श give अपको डर नहीं लगा था इस तरह कोई डर नहीं था कंफ्यूज जरूर थी पतलम मैंने यह भी देख रखा था यूटूब से के इंट्री केस पर पहली बार में एरपोर्ट में पुछी दी तब अपको लगा नहीं जिस लड़के से अंजान लड़के जिसको देखा नहीं हिंदुस्तान से है वो और उससे मिलने जारी तो आपको डर नहीं लगा देखा था और मैं खुद को बहुत मजबूत समझती हूँ मैं समझती हूँ मलक देश हो कुछ भी हो जब तक बंदा खुद टेडा ना होगा खुद गलती न करेंगा कुछ भी नहीं हो सकता तो कराची से आप फिर फ्लाइट से कहां दुबई से नेपाल पहुंची है डर के से शारजां से नेपाल और ये वहां से यह मुझ से पहले म को सिम मैंने वहां जगा ली थी बॉर्डर पर पहुंच कर एक दिना पहले यह नो मार्च को सुबह को ही मैंने वहां पर अप दोनों की पहली मुलाकात आमने सामने कहां पर हुई है काट मांडू बहाँ इंटरनेशनल एरपोर्ट पर काट मांडू आप एरपोर्ट के बाहर एक दूसरे को आमने सामने देख रहे थे एक पहली बार आमने सामने आप मिल रहे थे तो आप दोनों की उस वक्त क्या रियक्शन था क्या भावनाए थी कोई पता ही नहीं क्या रियक्शन थी क्या वो था कितनी खुशी मिल रही थी कि बहुत खुशी मिल रही थी तो एरप तो साथ दिन रहने के बाद जब आप दोनों अलग हुए एक को हिंदुस्तान आना एक को पाकिस्तान तबके सवादे के साथ अलग हुए था कि अमें जुदा हो जाओंगी तो देखा करूंगे और ऐसा ही होता था जब मैं चली गई तो वही देख देख के मैं सोती थी रात को मार्च में अलग हुई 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 मेरे बारा लाग टे तो तीन लाग में पहले खतम कराई तो फिर में टैंशन में वहुते हैं हम दोनों टैंशन मी थे कि पैसे पूरे कैसे होंगे तो उन्हें एक वर अपने लारन से भी मांगे कि थोड़े पैसी तम सीमा को भेज़ दूं तो वह उनों इनको डाड़ दिया कि फिरोड़ शिरोड़े छोड़ दे अगर आना होगा खुद आ जाएगी तो पैसे जासे ना है इनकी लाला ने का तो मैंने को तुम रहने दो अगर नसीब मी होगा तो हम मिलेंगे वरना बस रहने दो पैसे का इंतराम कैसे क्या फिर मुझे सस्ती टिकेट मिल गई जब तब के साथ आप ने कहा था कि अपनाओंगा हाँ जी सर चारो बच्छों को लेंगे हम अपना जीवन बैर को करेंगे मैंने खुद भी कहा था मैंने आस कि से भी तेरा वहाँ कोई है नहीं और बच्चे बिगर मा के बालक बाप भी नहीं है और तू भी नहीं रेगी तो छोटे-छोटे बच्चे हैं कैसे रहेंगे वहाँ पर तू बच्चों को लेकर दुबारा आना जब रहेंगे यहाँ पर आप पाकिस्तान से फिर बच्चों को लेकर कैसे पहुची नेपाल, कितने तारीख को निकली है और वहां से यहां तक कैसे पहुची हो काली है? एक जब रिटैन के साथ 3 लाद कुर्ण एमारे बी की अगले सुछे सवरी जोप हर कापमन्डू उनने जाले हैं वहां रहा है लग्या सा धिर झाल्ने कर आर बजानने वाले हैं हम तो रहां करके होटला जानने हैं अफे जित्वाल भो इस बेंगने में निहां हमाने… अबहाइं नहें एक मारेख थे करें करूंए तो में वहीं से सुभई को था मतलब टेक्सी पकड़ी है गारी बदलने की जरत नहीं जाओ तो तुम बच्चों के साथ बहुत जलील हो जाओगी तो तुम आराम करो भी यहां से बस जाएगी उन्हें जगा जगा कि यहां से अपका टिकेट हो गई उन्हों आदमी उने फिर मेन वे भी होटल पर बूक करा बच्चों को खाना किला तो यहां बना कर देखके बच्चों के अधित ने पर बिच्छ आड़ागी खुड़ा तो आप जा सकती तो अले बच्चों के इनका नाम लिखवाया बच्चों के जटंग गाड़ी जा रही है यह जा चाड़े भी में तीन टिकेट होगी तो आप जा सकती हो तो मैं बद पिर इनका नाम लिखवाया अपना नाम लिखवाया बच्चों के जो इंडियन नाम बरके थे हमने वो लिखवाय और ड्रेस पूरा इनका मतलब था वो लिखवाया और पर टिकेट उगए तो नेपाल वॉडर्डर पे इंडिया मॉडरर पे आपकी कोई पूंचताच नहीं तो जब यहाँ आई पहली बार आप एक तरह से सुस्राल ही कहूंगा अब आवा गई तो इस वक्त आपकी क्या फिलिंग ते इस वक्त आपके ज़बात क्या था जब मैं इंडिया के राज करा ना मैं बहुत होगए मैं जहोम अपर इस अची में फिर मैंने कानों में हैंड फ्री लगा गए बड़े स्पीकर में गाने चला गए अपने कानों में बहुत खुश हुई मैं फिर मुझे इतनी वता खुशी हो रही थी कि मैं इंडिया में हूँ यह सफ्राल आकर कैसा लगा पहली बारर अपक है कि अ कुषा लाइफ एंके तो उसमें छुद्ध हिंदी बोली जाती है तो हीं एक बजरंगी भाइजन फिल्म आई थी देखी थी आपने भजरंगी भाइजन की कहानी ये थी कि सल्वान खान एक बच्ची को पाकिस्तान थी की थी मुन्नी उसको छोड़ने के लिए जाता है और वो तार के नीचे से जाने की बात होती है आप तो सड़क के ऊपर से वो भी आप लोग उसे request है, कि योगी जी से हमारे ये request करें कि मुझे यहां रहने दिया जाए, मुझे यहां की नागरता मिल जाए और मैं वापस नहीं जाओं। आप पाकिस्तान नहीं जाना चाहती है, जो आपके पुराने शोहर है, घुलाम हैदर, उन्होंने एक वीडियो जा रही क्या है, और सौधी एरब से और अपील किये है, कि हमारी बेगम को वापस पाकिस्तान बेजा जाए, उस वीडियो को आपने देखा, आप उस पे क्या कहन जाना चाहेंगे, मैं बिल्कुल भी नहीं जाना चाहूंगे, वो मतलब दिखावा कर रहा है, सिर्फ ठीक है, वो दिखावा किलाओ कुछ नहीं कर रहा है, मैं नहीं जाओंगी, वो सब को मतलब गया है, मतलब मोदी जी का नाम ले रहे हैं, यह सिर्फ ड्रामा ही कर रहे है कोई प्रेम नहीं है और इंडिया के लिए याँ मोडीजी के लिए थिर मुझे बारेंगे एक फिसेदी को अगर उगर और आप पाकिस्तन पहुंच चैनल आइं तो आपको लाओए पाकिस्तन के साथ क्या होगा मारदे बतात चाहिए पत्त्रों से मारेंगे थू-थू तो जमाना कर रहा होगा, भी सही मुझे, फिर तो मेरा बहुत बुरा आशर होगा, मैं नहीं जाओंगे, सर्थ, आप जाना नहीं चाहती है, यह हिंदू, अगर होते हैं, फिर भी अलग पास, यह हिंदू है, तो इसके लिए मुझे कोई भी हम यह चाहते हैं कि मूधी जी से और योगी जी से मेरी निविदन यह है, कि हम दोनों की साधी करा दें, और हमारे घरवाली भी रखने के लिए तयार हैं, घरवारे बोल रहे हैं कि तुमारी साधी उस तरीका की कराएंगे, जो हिंदू दरम में घर पर की जाती है, बियाव जी से नहीं हम, तो जितना अपके घरवालों का पूरा सपोर्ट है, जी से पूरा सपोर्ट है, आपके बच्चे हलाकि उम्र कम है, फिर भी यहां करुनी इस बात का एसास है कि वह इसको कहा है, एसास है उनको पापा कहते है, यह जब मेरे पती तो वह तो इतना बात ना करत करते हैं, इनको पापा ही कहा है, ने बड़ा लड़का है, अपके जो घर वाले है, माबाप, भाई, बहन, उनको तो अप सारी ज्यानकारी है, उनका रेक्षन क्या है? उनसे बाती नहीं, मेरे पापा ममी है नहीं, बड़ी बेहन की शादी हो गए, छोटी बेहन और भाईया हैं बस, और उनकी भी कल शादी हो जाती, तो अपनी जिन्दे में खुश रहते हैं, पिस्ती तो मैं नहीं पे, पिटाई तो बेजती, सब मेरे साथ होता, बहुत बुरा होता है, हैदर मुझे बहुत धमकी देते थे, अगर आपको उसे कॉंटेक्ट रहना तो पूछ लेजी कि आपको धमकी देते थे, आप उसे जुट मुट में कहिएगा कि उसने हमी शबूत दिखाया कि आप उसको धमकी देते थे, तो आपको बताएंगे, अगर सच्चे हैं चले आखरी सवाल, बहुत बार किस्सों में, कहानियों में, फिल्मों में, आपको जैसे आप दोनों की कहानियां हर तरफ है देश में, सुनते हैं प्यार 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 एक होता है कि प्यार अंदा भी होता है, ये भी कहा जाता है, सरहत पार कर लिए आपने, अब आने के ब कि हम छे साल थे पड़ी हैं, आठ साल थे पड़ी हैं, वहाँ पड़ी थे ओुष बहुत सुंदर थी, तब भी मुंभी तर्दी थी, तब ही मैं और जेलों सब को गए ती मेरे बच्चो को छोड़ दो मैं तो तीक हो तीक हूँ कि बहुत बच्चों के बहुत ब़्ट बुरा वहां पर अफरिकन भी थी, अजीब से लिप ड्रेसिंग थी, उनकी बहुत अजीब सी लेंग्वेज, चछोरापन, मतलब बहुत ऐसे, यसे होती हैं कैदी लोग, कोई बच्चा चोर थी, कोई पती के मडरमी थी, कोई कैसी थी, कोई कैसी थी, तो मुझे ये बात अच्छी न कुरे देश में हो, और यहां पर जब मैं आया हूँ, जहां पर ये दोनों रहने हैं, इनका घर है, मुझे पता चला कई लोगों से, कि सुबा से यहां भीड है, तमाम जो आसपरोस के लोग हैं, वो भी इन लोगों से मिलने के लिए आ रहे हैं, और ज्यादा तर चेहरों प तब तक अपना खाया रखेगा, थैंक यू वरी मुझे